हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका MIND EXAM के यूट्यूब चैनल पर। साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC MES दोस्तों जो भी आपकी ड्राइवर की 1070 वैकेंसी आई थी उसके बारे में, क्योंकि दोस्तों काफ़ी समय आपको डॉक्यूमेंट भेजे हुए हो चुका है, अभी तक दोस्तों डॉक्यूमेंट का रिजल्ट है वो एसएससी की तरफ से अपडेट नहीं किया गया है। तो आखिर ही वो कब तक अपडेट किया जाएगा, हम आपके लिए लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन लेके आ चुके हैं। इसके साथ दोस्तों जो अभ्यर्थी एक्सपीरियंस वाले हैं उनके बीच एक बड़ा कंफ्यूजन है, जिसकी वजह से वो इस भर्ती की ट्रेड टेस्ट की भी तैयारी नहीं कर पा रहे हैं। क्या हमने एक्सपीरियंस है जब फॉर्म भरा था उस समय नहीं लगाया था, तो क्या अब हमारा एक्सपीरियंस एक्सेप्ट होगा या नहीं होगा? क्योंकि जब डॉक्यूमेंट आपके भेजे गए थे तो उन सभी ने एक्सपीरियंस अपना तीन साल का भेज दिया है, तो उसके लिए भी ऑफिशियली अपडेट लेके आ चुके हैं कि किन अभ्यर्थियों का आपका है जो डॉक्यूमेंट रिजेक्ट होंगे, किन के एक्सेप्ट होने वाले हैं और कब तक दोस्तों आपका जो डॉक्यूमेंट की छटनी का रिजल्ट है वो जारी एसएससी की तरफ से कर दिया जाएगा। सारी जानकारी ऑथेंटिक रूप से हम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करवाएंगे और कब तक आपका ट्रेड टेस्ट और दोस्तों कब तक इस भर्ती की ज्वाइनिंग होने वाली है वो भी चीजें हम आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करवाएंगे। वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलेगा और दोस्तों आगे की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। वही दोस्तों एक दूसरे अभ्यर्थियों के बीच ये भी रहता है कि आपके कितने नंबर हैं, तो दोस्तों जितने भी आपके नंबर हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में कैटेगरी वाइज और दोस्तों आपने एक्सपीरियंस से जो फॉर्म भरा था लगाया या नहीं लगाया वो भी आप कमेंट करके जरूर बताएगा। चलिए दोस्तों कंप्लीट जानकारी देख लेते हैं। दोस्तों जो भी आपके डॉक्यूमेंट का रिजल्ट आएगा वो दोस्तों एसएससी एनआर की वेबसाइट पर आएगा, क्योंकि दोस्तों जो वैकेंसी 1070 है वो एनआर के अंतर्गत है और दोस्तों जो रिजल्ट आएगा आपका वो एनआर की वेबसाइट पर आएगा, यानी कौन सी वेबसाइट पर आएगा, S S C N R dot N I C dot in पर। और दोस्तों इतने दिन जितने भी एनआर पर रिजल्ट आ रहे थे वो फेज नाइन के, फेज टेन के आ रहे थे, परंतु दोस्तों पिछले दो से तीन दिनों में है कई सारे रिजल्ट है वो फेज इलेवन के भी आए हैं और स्पेशली ड्राइवर के भी आए हैं। और हम बात करेंगे कि इकतीस सौ स्टूडेंट के लिए भी दोस्तों एक खबर लगातार चल रही है, इकतीस सौ स्टूडेंट को क्वालिफाई किया गया है ट्रेड टेस्ट के लिए, क्या उसमें सच्चाई है उसके बारे में भी डिटेल से बात करेंगे। तो दोस्तों जैसे मैं यहाँ नीचे आऊंगा दोस्तों what is the new है, इसमें एक आपका है ये पोर्शन है और इसमें दोस्तों जितने भी नए न्यू आपके जो भी अपडेट हुए हैं उनके दोस्तों बारे में जानकारी दी गई है। यहाँ मैं दोस्तों बात करता हूँ तो यहाँ जो आपके है फेज आपके नाइन के भी हैं, फेज आपको है नाइन के देखने को मिलेंगे, फेज दोस्तों इलेवन का आपको यहाँ दिखाई देगा जो बारह तारीख को अपडेट हुआ है, जिसे आप देख सकते हैं टेंटेटिवली ईयू आपके acceptance list of the selection post phase आपकी इलेवन और दोस्तों rejection list of the selection post phase eleven आपके है, ये दोनों दिए गए हैं। इनको दोस्तों मैंने ओपन कर लिया है, ये ड्राइवर की ही वैकेंसी थी एसएससी एनआर में।
अब दोस्तों किन के अभ्यर्थी के फॉर्म एक्सेप्ट हुए हैं, किन के आपके रिजेक्ट डॉक्यूमेंट कर दिए गए, उनकी लिस्ट मेरे पास है। ये दोस्तों आप खुद से भी डाउनलोड करके देख सकते हैं। ये दोस्तों आपका है subject rejection list of 55 candidate in the respect of filling up the तीन जो वैकेंसी आपकी थी, जिसमें एक जनरल, एक एससी और एक एसटी के लिए वैकेंसी, जीरो अक्सर में बाकी वैकेंसी नहीं थी। ड्राइवर ऑर्डिनरी ग्रेड सेकंड के लिए दोस्तों ये वैकेंसी थी एसएससी एनआर के तहत। और दोस्तों इसके जो कैटेगरी पोस्ट नंबर थे एनआर तैतीस जीरो तेईस थे। अब दोस्तों इसके बारे में बात कर लेते हैं, इसमें डॉक्यूमेंट कौन कौन से मेन एसेंशियल क्वालिफिकेशन के तहत डॉक्यूमेंट कौन कौन से थे। प्रोसेस वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस, साथ में at least three year experience in the driving. Main यही है क्योंकि बाकी तो आपने सबने डिटेल फिलअप की है। ये मेन है कि at least three year experience in the driving. अब जिन्होंने भरा है या नहीं भरा है, अब ये चीजें आपकी यही क्लियर हो जाती है। अब आपको, क्योंकि कई ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जिन्होंने फॉर्म में भरा भी था और अभी भेजा भी है, अब उनके बीच भी ये सस्पेंस है कि मेरा एक्सेप्ट होगा या रिजेक्ट होगा, तो आप दिमाग से निकाल दीजिए कि अगर आपने फॉर्म में भी फिलअप वही चीज की है और अभी भी आपने वही चीज भेजी है तो सौ परसेंट एक्सेप्ट हो जाएगा। इसका आप है खुद से है ऑफिशियली देख सकते हैं। ये भाई साहब है और दोस्तों इनका ये डेट ऑफ बर्थ है, कैटेगरी एस टी है। क्यों दोस्तों इनका जो आपका डॉक्यूमेंट की स्क्रूटिनी है वो आपका है रिजेक्ट कर दीजिए, reject experience of the three in the driving not fulfil, यानी या तो इस भाई साहब ने है वो आपका तीन साल का एक्सपीरियंस नहीं लगाया है या इन्होंने पूरे तीन साल का नहीं लगाया। दूसरे की हम बात करें reject driving licence not enclose, driving licence इन्होंने नहीं लगाया है जब डॉक्यूमेंट भेजे हैं। इसके बाद दोस्तों बात करें reject experience of the three in the driving not fulfilled, यानी जो तीन साल का एक्सपीरियंस है वो फुलफिल नहीं किया है। इसके बाद दोस्तों rejection experience of the three in the driving not fulfilled, rejection experience of the three year driving not full, यही चीज आपको सब में दिखाई देगी। इसके बाद दोस्तों देखेंगे आपका rejected application not receive on the before due date, यानी जिस डेट तक भेजने थे उस डेट तक नहीं भेजे। Rejected application not receive on the before due date, यानी डेट से पहले इन डॉक्यूमेंट नहीं भेजे हैं। यही चीज आपको दिखाई देगी मैक्सिमम के, ये चीज भी दिखाई देगी कि समय पर अगर डॉक्यूमेंट नहीं भेजे हैं तो भी आपका यहाँ रिजेक्ट कर दिया गया है। परंतु दोस्तों ये चीज क्लियर हो चुकी है कि जिन अभ्यर्थियों ने जब आपका फॉर्म भरा गया था उस समय आपका एक्सपीरियंस नहीं लगाया था, उनका आपका यहाँ एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे डॉक्यूमेंट। यानी अगर आपने भेजा है पहले और अभी भेजा है, परंतु आपने जो फॉर्म फिलअप किया था उसमें अगर आपने नहीं लगाया है एक्सपीरियंस तीन साल का, तो आपका यहाँ जो डॉक्यूमेंट की स्क्रूटिनी है वो दोस्तों रिजेक्ट आपकी कर दी जाएगी, यानी आप आगे के लिए एलिजिबल नहीं होंगे।
ये चीज आप दोस्तों देख सकते हैं। मैक्सिमम ने ये भी चीज भेजी है कि इन्होंने समय पर आपके डॉक्यूमेंट नहीं भेजे। भाई साहब बहुत लड़के ऐसे हैं जिन्होंने है वो समय पर अपने डॉक्यूमेंट भी नहीं भेजे हैं, ये गलती कैसे कर सकते हैं। अब मैं बात कर लेता हूं आपके कितने स्टूडेंट क्वालिफाई किए हैं। लगातार दोस्तों एक खबर ये भी सुनने को आपको मिल रही है कि आपके है इकतीस सौ स्टूडेंट क्वालिफाई हुए हैं। अगर मैं बात कर लेता हूं तो एसएससी ने लगभग आठ हजार के स्टूडेंट आसपास है वो क्वालिफाई किए हैं आपके रिजल्ट में, यानी एग्जाम में इतने बच्चे क्वालिफाई हुए हैं, तो आप उसमें से कितने बच्चे क्वालिफाई हो सकते हैं। मैं अगर दोस्तों मिनिमम से मिनिमम बात कर लेता हूं तो दो से तीन हजार, ये कम आंकड़ा मान सकते हैं, दो से तीन हजार स्टूडेंट ने डॉक्यूमेंट अपने भेजे ही नहीं है, उनको पता ही नहीं चला कि मेरा रिजल्ट में पास हुआ हूँ, फेल हुआ हूँ, कुछ भी पता है, बस एग्जाम दिया। कई तो बहुत सारे स्टूडेंट में ये भी बता दूं आपके आसपास भी होंगे जिनके मार्क्स पचास से लेकर साठ के बीच हैं, ओबीसी वाले स्पेशली है या जनरल वाले हैं तो पैंसठ के आसपास मार्क्स हैं और ये क्वालिफाई हो चुके हैं, परंतु इन्होंने डॉक्यूमेंट भेजे हैं। तो यहाँ दो से तीन हजार को निकाल दूं तो लगभग पांच हजार के आसपास स्टूडेंट, पांच हजार के आसपास स्टूडेंट ने डॉक्यूमेंट भेजे होंगे, ये एक आइडिया लगा जाया जा सकता है। इसके बाद दोस्तों मैं बात कर रहा हूं तो इनमें से अगर आप हर दूसरे स्टूडेंट से बात करेंगे तो एक ही जवाब होगा कि मैंने जब फॉर्म भरा था उसमें एक्सपीरियंस नहीं लगाया था, यानी इसकी फिफ्टी परसेंट आप मान सकते हैं। तो दोस्तों जो आंकड़ा आपको बताया जा रहा है वो ऑफिशियली तो नहीं है, परंतु ये आंकड़ा मैंने आपको पहले भी बताया था कि तीन हजार से लेकर पैंतीस सौ के आसपास अभ्यर्थी है वो आपके क्वालिफाई किए जा सकते हैं ट्रेड के लिए। अब तीन हजार में से आप मान के लेके चलिए एक हजार सत्तर सीट है, तो कंपटीशन कहाँ रह सकता है और कट ऑफ कहाँ रह सकती है। और मैंने ये भी बताया है कि इस क्राइटेरिया में स्टूडेंट बहुत ज्यादा है, यानी जो सौ प्लस मार्क्स वाले हैं वो स्टूडेंट नेग्लिजिबल हैं, नब्बे के आसपास ठीक ठाक स्टूडेंट है, अस्सी के आसपास एवरेज आप मान सकते हैं, बाकी जो मैक्सिमम स्टूडेंट है आपको यही देखने को मिलेंगे। ये तो बात हो चुकी है। यानी दोस्तों आपका जो रिजल्ट है उसके लिए बात कर लेते हैं। आपको मैं बता दूं कि मोदी जी का मिशन मोड चला, ये बात मैं बार-बार इसलिए बोल रहा हूं कि किसी भी वैकेंसी सेंट्रल गवर्नमेंट की आप बात कर लेंगे तो उसमें आपको एक जल्दी जल्दी प्रोसेस देखने को मिल रहा है, चाहे वो दिल्ली पुलिस हो चाहे बाकी की सेंट्रल गवर्नमेंट की जितनी भी एसएससी भर्ती अभी कंडक्ट करवा रहा है, उनमें आप किसी भी भर्ती को देख लो, उनमें बहुत फास्ट प्रोसेस चल रहा है। यहाँ तो बात हो रही है एक हजार सत्तर वैकेंसी की, यानी मोदी जी के मिशन मोड के तहत रोजगार मेले चल रहे हैं, जो रोजगार मेले इकतीस मार्च तक चलेंगे, इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक चलेंगे और इन सभी रोजगार मेलों में आपकी ज्वाइनिंग भी मिलेगी। आप कान खोल के सुन लीजिएगा, आपको ये चीज थोड़ी सी अटपटी लगने वाली है, परंतु ये आपका फैक्ट है, आप खुद से ये चीजें देख सकते हैं।
अब आपको एक इकतीस मार्च तक ज्वाइनिंग मिलने की उम्मीद है। दोस्तों, उसके बाद आचार संहिता लग जाएगी, सारी भर्ती पर एक बार रोक लग जाएगी। और मैं बता दूं कि आपका है जो रिजल्ट है वो किसी भी समय एसएससी एनआर की वेबसाइट पर देखने को मिल सकता है, किसी भी समय। इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि दोस्तों जो मैक्सिमम आपकी है, क्योंकि इतने दिन ये हो रहा था कि जितनी भी पिछली वैकेंसी जैसे फेज नाइन है, टेन है, उनका रिजल्ट आ रहा था। अब दोस्तों इलेवन का भी आना शुरू हो चुका है, तो आपका किसी भी समय एसएससी एनआर की वेबसाइट पर रिजल्ट आ सकता है। और उसके तुरंत बाद, एक बात ध्यान सुनेगा, तुरंत बाद ट्रेड टेस्ट आपका करवाया जाएगा। विद इन फिफ्टीन डेज में आपका ट्रेड टेस्ट करवाया जाएगा, यानी एक्सपेक्टेड पंद्रह फरवरी के बाद आपका कभी भी ट्रेड टेस्ट हो सकता है। और दोस्तों ट्रेड टेस्ट में एक चीजें और देखने को मिल रही है वो कि ये इसमें सिर्फ लॉन्ग ड्राइव होगा या इसमें ऑप्टिकल वगैरह नहीं होगी, ये चीज कोई नहीं कह सकता। दिल्ली पुलिस की मैं ट्रेड टेस्ट की बात कर लेता हूं तो पहले दिन, यानी अगर मैं बात करूं तो जिस दिन ट्रेड टेस्ट शुरू हुआ उस ट्रेड टेस्ट के पहले दिन रात को भी किसी को नहीं पता था कि कौन सी ऑप्टिकल होंगे। तो कौन आपको ये बात कह सकता है कि कैसे आपका है यहाँ उसी दिन आपका ट्रेड होगा जिस दिन, सॉरी आपका सिर्फ इसमें लॉन्ग ड्राइव होगी, इसमें ऑप्टिकल नहीं होंगे। तो साथियों उसके लिए भी हमारे ड्राइविंग स्कूल में बेस शुरू हो चुका है। तो दोस्तों आज ही और अभी आप ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि समय आपके पास नहीं है, बहुत कम समय है। दोस्तों ये हमारे कॉन्टैक्ट नंबर रहेंगे, ये एड्रेस रहने वाला है, हॉस्टल फैसिलिटी आपको मिलने वाली है। एमएस ड्राइवर के बैच हमारे शुरू हो चुके हैं। तो आपको अभी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा आप सोच रहे हैं कि मेरे को समय मिल जाएगा, अभी तो इस भर्ती को दो साल लग जाएंगे, पिछली भर्तियां अभी कंप्लीट हो रही है। तो साथियों ये वो चीज़ें नहीं रह गई है। मोदी जी को अपना कोटा पूरा करना है, एक बार फिर से आपका है दो हज़ार चौबीस में सरकार बनानी है और इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस से पहले मैक्सिमम भर्तियों की है वो ज्वाइनिंग भी देनी है। आप में से कुछ कोई विश्वास नहीं होगा, परंतु विश्वास नहीं हो रहा तो दिल्ली पुलिस की बात कर लेता हूँ अभी। इकतीस तारीख को रिजल्ट आके तेरह तारीख को फिजिकल हो रहा, नेक्स्ट मंथ उनकी ज्वाइनिंग हो जाएगी, ये भी बात ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट मंथ फरवरी में जिन बंदों की ज्वाइनिंग हो जाएगी तो कितना फास्ट प्रोसेस आपका चल रहा है। सितंबर में फॉर्म, अक्टूबर में फॉर्म भरे जाते हैं और दोस्तों यहाँ एग्जाम होकर रिजल्ट आपका आके फिजिकल कंडक्ट करवा के ज्वाइनिंग फरवरी तक हो जाएगी। तो ये बहुत जल्दी और फास्ट प्रोसेस होने वाला है और आने वाले कभी भी किसी भी दिन आपका रिजल्ट है वो एसएससी की तरफ से आपका जारी किया जाएगा और तुरंत बाद आपको ट्रेड टेस्ट की डेट मिल जाएगी। दोस्तों ये थी कंप्लीट जानकारी। आगे की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि लगातार आपके कमेंट आते रहते हैं। तो आप निश्चिंत होकर अगर आपके ठीक ठाक नंबर हैं तो आप ट्रेड टेस्ट की अभी और आज ही तैयारी कर सकते हैं। हम आपको mind exam driving school long drive, साथ में दोस्तों ऑप्टिकल नॉलेज, सारी चीजें आपको कंप्लीट बेसिस पर करवाएंगे। तो आपको टेंशन करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है ट्रेड टेस्ट के लिए। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जुड़ने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।